नमस्कार दोस्तों, हम जब भी कोई चीज़ परचेज़ करते हैं मार्केट से, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो, जैसे अगर कोई बड़ी चीज़, जैसे कि अगर हम टीवी ले रहे हैं तो टीवी में हम ये चेक करते हैं कि उसका स्क्रीन पैनल कैसा है, उसके अंदर जो गारंटी है वो कितनी है, वारंटी कितनी है, उसका रेजोल्यूशन कितना है, उसका स्क्रीन में पिक्सल्स कितने हैं, उसमें वाईफाई की फैसिलिटी है या नहीं, उसके अंदर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है या नहीं, उसके अंदर हम कंप्यूटर चला सकते हैं या नहीं। इसी तरह से जब हम फ़ोन खरीदते हैं तो फ़ोन में हम बैटरी चेक करते हैं, बैटरी कितने कितने एम एच की है बैटरी, और दूसरा उसका स्क्रीन रेजोल्यूशन कितना है, उसका कैमरा कैसा है, कैमरा कितने मेगापिक्सल का है, 64 मेगापिक्सल्स, 100 में 8 मेगापिक्सल्स, 214 मेगापिक्सल, सो मच। इवन जब छोटी छोटी चीज़ें, यानी कि जब इलेक्ट्रिक छोटा सा बल्ब भी खरीदते हैं, एलईडी बल्ब, तो भी हम उसकी गारंटी चेक करते हैं। इवन एक पेंसिल चेक करते हैं तो उसको पेंसिल लेते हैं तो उसको चला कर देखते हैं, पेन लेते हैं तो उसको चला कर देखते हैं, स्मूथ चलता है नहीं चलता है, यानी छोटी छोटी बारीकियों को हम चेक करते हैं क्योंकि हम ज़िंदगी को स्मूथ चलाना चाहते हैं। लेकिन क्या कभी आपने इसको रिवर्स सोचा है? क्या कभी हम अपनी ज़िंदगी के बारे में इतनी बारीकी से बारीकी से ऑब्जर्व करते हैं किसी भी चीज़ को? क्या हम अपनी खुशियों को, छोटी छोटी खुशियों को बटोर कर रखते हैं? नहीं, हम ऐसा कभी नहीं करते। हम हमेशा ये सोचते हैं ऐसा होगा तो हम खुश होंगे, वैसा होगा तो खुश होंगे। जैसे छोटी छोटी चीज़ों पर हम लोग ध्यान देते हैं सामान खरीदते वक्त, इसी तरह से जो छोटी छोटी खुशियां हैं उन पर खुश हो जाइए ना। अगर आप किसी दिन कोई शर्ट पहनकर अच्छा फील कर रहे हैं तो खुश हो जाइए, उस खुशी को बांटिए। मॉर्निंग में चाय अच्छी लगी अपनी, जिसने भी बनाई है, आपकी वाइफ ने बनाई है उनकी तारीफ़ कीजिए, आपकी मदर ने बनाई है उनकी तारीफ़ कीजिए, और अगर आपने खुद ने ही बनाई है तो अपनी पीठ पीठ थपथपाइए। देखिए, ज़िंदगी आपकी है, खुशी आपकी है, कोई और खुशी देने नहीं आएगा। हाँ, कोई और गम देने ज़रूर आ सकता है। अगर आपको दुखी रहना है, गमों के साथ रहना है तो कुछ मत सोचिए ज़िंदगी के बारे में। लेकिन अगर आप खुश रहना चाहते हैं, मस्त रहना चाहते हैं और चाहते हैं कि 60 साल की उम्र में भी आप 20 के दिखें, तो बस खुश रहिए छोटी छोटी खुशियों में और जुड़े रहिए P2Motivation के साथ। और अगर छोटा सा सब्सक्रिप्शन दे देंगे, सब्सक्राइब कर देंगे चैनल को, तो हमें भी मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए नई नई इंक्वायरी, नई नई इन्फॉर्मेशन लाने का। Thank you.